तुम सबको पता है कि केमिस्ट्री मेरा फेवरेट सब्जेक्ट हुआ करता था, अभी भी है, और इसलिए मैंने iit दिल्ली में केमिकल इंजीनियरिंग चूज़ किया था। बट तुमको ये नहीं पता है कि केमिस्ट्री में मेरा स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट था organic chemistry, और jee mains में मेरे organic chemistry में सारे क्वेश्चंस के आंसर सही थे। आंसर की मैच करने के बाद जब मैंने ये बात अपने फ्रेंड्स को बताई तो वह हैरान हो गए, because organic chemistry is literally not that easy. इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं एंड तुम्हें हैक्स बताऊं कि वो क्या चीज़ें थी जो कि मैं फॉलो करता था organic chemistry को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, तुम नीचे कमेंट सेक्शन में जाओ एंड हमें ये बताओ कि तुम्हारा वीकेस्ट सब्जेक्ट और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सब्जेक्ट कौन सा है और क्या प्रॉब्लम आ रहा है उनमें। देखो, मुझे अच्छे से पता है कि तुम organic chemistry इतना ज़्यादा पढ़ते हो उतना तुम्हारा कन्फ्यूजन बढ़ता जाता है, लेकिन तुमको organic chemistry पढ़ना ही पड़ेगा because you can not deny the fact कि पूरे पेपर का 10% और केमिस्ट्री का ऑलमोस्ट 30% organic chemistry से आता है। तो फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं एक बहुत ही genius strategy to crack your organic chemistry in jee mains. मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाली हुई है इन organic chemistry को मास्टर करने के लिए, उसको भी जरूर देखना, डेफिनेटली तुमको हेल्प करेगा। Now let's start the video. Step number 1 is understanding the organic chemistry. Guys, literally आधे से आधे बच्चे तो इसी स्टेप में हार जाते हैं। तुम organic chemistry को ना जनरल केमिस्ट्री से अलग मान लेते हो, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि organic chemistry भी जनरल केमिस्ट्री के ही सारे रूल्स फॉलो करती है। पहला पॉइंट यह है कि उससे भागना बंद करो, उससे डरना बंद करो, उसको अलग से देखना बिल्कुल बंद कर दो। इस मिथ को दिमाग से निकाल दो कि तुमको organic chemistry में सब कुछ रट्टा ही मारना पड़ता है। तुम्हें मेजरली कुछ कोर सेगमेंट्स organic chemistry के दिल से समझना है एंड एक बार वो समझ लिया तो organic chemistry का स्टैटिक पार्ट जो कि एक्चुअली रट्टा मारना होता है वो काफी ईजी हो जाएगा। तो ये था पॉइंट कि आपको उसको देखने का अप्रोच चेंज करना ताकि आपको उससे डर ना लगे। बट ये सब जान के थोड़ी ना organic chemistry में मार्क्स आने वाले हैं। आखिर प्रॉपर स्ट्रेटेजी क्या है, प्रॉपर तरीका क्या है उसको पढ़ने का, let's find out. Number 1, general organic chemistry. तुमको सबसे पहले जनरल organic chemistry को मास्टर करना है। जनरल organic chemistry के साथ ही दो और चीजें आती है without saying, that is nomenclature and isomerism. ये जो पार्ट है ना organic chemistry का, ये 11th का सिलेबस होता है। प्रॉब्लम यहाँ पे आते हैं कि बच्चे 11th में उसको ध्यान से पढ़ते नहीं बिकॉज ऑफ वेरियस रीजंस, और जब वो 12th में एक्चुअल organic chemistry पढ़ना शुरू करते हैं तो उनको वहाँ पे बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं। उनको लगता है कि बिना 11th पढ़े 12th हो जाएगा, क्योंकि ऑफकोर्स चैप्टर है aldehyde, ketone, एल्काइंस, एल्कीन्स, तो उसमें जनरल organic chemistry का क्या काम। बट गाइज, अगर तुमको जनरल organic chemistry में डाउट है, प्रॉब्लम्स है, तो तुमको 12th का सिलेबस समझने में बहुत प्रॉब्लम होगी। और अगर मैं 12th के organic chemistry की बात करूँ तो पूरा second book is almost organic chemistry. तो ऐसे में अगर तुमने वो एक चैप्टर जनरल organic chemistry अच्छे से नहीं पढ़ा होगा 11th में, तो तुम्हारा पूरा 12th खराब हो सकता है। इतना ही नहीं, अगर मैं सिर्फ जनरल organic chemistry की भी बात करूँ ना, तो उससे भी एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं मेन्स में। तो इतना डायरेक्ट, इतना डायरेक्ट कि अगर तुमने अच्छा से पढ़ा होगा, थोड़ा बहुत रट्टा मारा होगा, तुम फोड़ के आ सकते हो एग्जाम में। अगर तुम ऐसे बच्चे हो जो कि 12th में आ गए हो एंड तुम सोच रहे हो कि अरे यार अब मैं क्या करूँ, अब तो मैं 12th में आ गया हूँ, तो प्लीज़ तुम इस बात को इग्नोर नहीं कर सकते कि तुमको जनरल organic chemistry नहीं आता है। तुम 12th में आ गए हो, मुझे नहीं पता तुम कैसे टाइम निकालोगे, किस टीचर से कंसल्ट करोगे, क्या करोगे, बट तुमको जनरल organic chemistry पढ़ना ही पड़ेगा किसी भी हालत में, तब तुमको 12th अच्छे से समझ में आएगा।
तो प्लीज़ हर दिन रिवाइज करो, हर दिन टाइम निकालो, लेक्चर्स देखो, जो कर सकते करो, बट जनरल organic chemistry को इग्नोर मत करो। वो तुम्हारा बेस है, उसको मास्टर करना ज़रूरी है। तुम्हारे स्क्रीन पे भी तुमको कुछ क्वेश्चंस दिख रहे होंगे जो कि जनरल organic chemistry से आए हुए डायरेक्ट क्वेश्चंस है मेंस में। इन क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट ले लो ताकि जब तुम जनरल organic chemistry पढ़ रहे होगे तुमको ये नहीं लगेगा कि अरे यार क्यों पढ़ रहा हूँ, इसका तो डायरेक्ट यूज़ होता ही नहीं होगा, मुझे तो aldehyde ketone पढ़ना है, क्योंकि ये सच में बहुत डायरेक्टली पूछा जाता है मेंस में। नंबर टू जो कि तुमको मास्टर करना है वो है रिएक्शन मैकेनिज्म। अगर हम नॉर्मल सिलेबस की बात करें तो रिएक्शन मैकेनिज्म करके कोई अलग से चैप्टर नहीं होता organic chemistry में, लेकिन ये organic chemistry का ब्रह्मास्त्र है, क्योंकि इन organic chemistry में भले ही शायद तुम एक पल को एक रिएक्शन याद कर लो, बट organic chemistry में रट्टा मार के रिएक्शन से नहीं काम चलने वाला है। मोस्ट ऑफ द एग्जाम्स में क्वेश्चंस को घुमा दिया जाता है और जो रिएक्शन का मैकेनिज्म है उसके किसी एक स्टेप से तुमसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि उस रिएक्शन का रेट डिटरमाइनिंग स्टेप क्या है, उसके इस वाले स्टेप में अगर हम ये डाल देंगे तो फाइनल प्रोडक्ट में क्या चेंज आ जाएगा। तो ऐसे केस में आपको रिएक्शन मैकेनिज्म बहुत अच्छे से आना चाहिए। अगर अभी तुम मेंस का प्रिपरेशन कर रहे हो तो once you are done revising your general organic chemistry, तुम्हारे पास जितने भी रिएक्शन है organic chemistry में, aldehyde ketone में, Cannizzaro reaction, aldol condensation reaction, जितने भी रिएक्शन ऐसे इंपॉर्टेंट, सबको उठाओ एंड सबका रिएक्शन मैकेनिज्म अच्छे से रट लो। नाउ मैंने ऐसे रट लो, इसका मतलब ये नहीं कि आंख बंद करके रट्टा मार रहा है, समझ में कुछ आ नहीं रहा है। तुमको उसको कॉन्सेप्ट के साथ रटना है, मतलब तुमको पता होना चाहिए कि जो चीज़ हो रही है वो क्यों हो रही है, एंड साथ में तुमको उसको याद भी करना है। Majority of the coaching institute तुमको ऑलरेडी रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ा रही होगी, अगर नहीं पढ़ाती तो यूट्यूब पे चले जाओ, बहुत सारे प्लेलिस्ट अवेलेबल हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा बहुत अच्छे प्लेलिस्ट का लिंक, जो कि मुझे लगता है कि अच्छे टीचर्स हैं जो कि बहुत अच्छा पढ़ाते हैं organic chemistry, और उनका रिएक्शन मैकेनिज्म तुमको समझ में आएगा। हो सकता है कि तुमको इन टीचर्स का पसंद ना आए, तुमको किसी और टीचर का पसंद आए ऑनलाइन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहाँ से भी पढ़ो अच्छे से पढ़ो और सही पढ़ो और एग्जाम में फोड़ दो, बट रिएक्शन मैकेनिज्म को इग्नोर मत करना। पॉइंट नंबर थ्री, तुमको organic chemistry ना सीक्वेंशियल ऑर्डर में पढ़ना है। मैंने एक चीज़ हमेशा बताई है, हमेशा बताई है कि जब भी आप पढ़ते हो ना तो आपको सीक्वेंशियल ऑर्डर में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप उस चीज़ को पहले पढ़ो जो कि इंपॉर्टेंट है, उस चीज़ को पहले पढ़ो जो कि आपको नहीं आता है, जो कि ऑलरेडी आता है उसको क्यों टाइम वेस्ट करना है, और जो एग्जाम में नहीं आता इससे ज़्यादा क्वेश्चन उसको क्यों पहले पढ़ना है, उसको बाद में पढ़ना। बट organic chemistry में ये नहीं चलेगा। Organic chemistry में जो ऑर्डर डिसाइड किया गया है ना बुक्स में, जो एनसीईआरटी में खास करके डिसाइड किया गया है, वो इसी ऑर्डर में डिसाइड किया गया है कि आपको इस चैप्टर का रिएक्शन का हेल्प आने वाले चैप्टर में पड़ सकता है। तो अगर आपने इस चैप्टर को अच्छे से नहीं पढ़ा होगा ना तो आपको आने वाले चैप्टर्स में प्रॉब्लम होगी। यही वो रीज़न है कि इलेवंथ में अगर लोग जनरल organic chemistry अच्छे से नहीं पढ़ते हैं तो उनको ट्वेल्थ में बहुत प्रॉब्लम होती है। प्लीज़ organic chemistry में हीरोपंती मत करना। haloalkanes haloarenes पढ़ने के बाद ही तुम aldehyde ketone and carboxylic acids पढ़ना। अगर कोचिंग में ऐसा हो गया कि तुम्हारे टीचर आगे वाले चैप्टर में पहुंच गया, तुम अभी भी पीछे रह रहे हो, तुमको रियलाइज भी नहीं होगा कि तुम कोचिंग में टीचर को क्यों नहीं फॉलो कर पा रहे हो। तुमको लगेगा नहीं यार organic chemistry खराब होती है, वो तो बहुत टफ होता है। बट उसका रीज़न मेनली ये होगा कि तुमने पहले वाले क्लासेस मिस कर रखे थे, पहले वाले चैप्टर्स तुम्हारे स्ट्रॉन्ग नहीं है, और इसलिए जब तुम नए चैप्टर में टीचर पे अच्छे से फोकस कर भी रहे हो तो भी तुमको समझ में नहीं आ रहा है। तो प्लीज़ पुराने चैप्टर्स का बैकलॉग्स क्लियर करो, हर दिन टाइम निकालो एक घंटा, एंड तुम्हारा organic chemistry अपने आप स्ट्रांग हो जाएगा, तुमको क्लास में भी समझ में आने लगेगा। एक और बात इस वीडियो में ही बता देता हूँ, या बता ही रहा होता हूँ कि एनसीईआरटी में ना बहुत सारे ऐसे टेबल्स बने हुए होते हैं, राइट, डायग्राम्स बने हुए होते हैं।
तुमको लगे कि जो पैराग्राफ्स है ना, सिर्फ मैं उसको पढ़ के एग्जाम में जाऊंगा मेरा काम हो जाएगा, बट नहीं। मेंस का जो एग्जाम होता है ना, उसमें तुम्हारा टेबल जो होता है उससे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। मुझे अभी भी अच्छे से याद है कि बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर में जो अमीनो एसिड्स वाला सेगमेंट है उसमें एक बहुत बड़ा सा टेबल बना हुआ है जिसमें बहुत सारे अमीनो एसिड्स के नाम लिखे हुए हैं, उसके बारे में डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। उस टेबल को रट्टा मार लेना, तुम बोलोगे अरे यार नहीं है तो टेबल है, उससे भारी भरकम नाम है, क्यों याद करना है इनको, बट नहीं गाइस, उससे भी क्वेश्चन आया हुआ है बहुत बार, तो उसको तुम इग्नोर नहीं कर सकते। और वैसे ही बहुत सारे टेबल्स, बहुत सारे डायग्राम्स तुमको एनसीईआरटी में मिल जाएंगे, तुमको उसको अच्छे से याद रखना है, तुमको उनको भूलना नहीं है। Point number four, don't ignore the questions. I am damn sure कि तुमने कंफ्यूजन पाल रखा होगा मन में यार कि केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री का तो पार्ट है organic chemistry, तो इसमें क्वेश्चंस क्यों लगाना है, इसमें तो रट्टा मारना है। बट गाइज organic chemistry मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा मैथ्स की तरह होता है, आपको उसमें कॉन्सेप्ट्स अप्लाई करने होते हैं बहुत सारे, एक रिएक्शन दूसरे रिएक्शन से ऐसे रिलेटेड होगा जो कि आप सोच भी नहीं सकते, एंड वो आपको तभी पता चलेगा जब आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे। तो D P Ps, N C E R T, साथ में पुराने ईयर का क्वेश्चन पेपर, सब कुछ अच्छे से लगाओ एंड थियरी थियरी करो, डेफिनेटली करो, क्योंकि याद तो रखना ही होता है क्योंकि केमिस्ट्री है, बट क्वेश्चंस को इग्नोर मत करना। बहुत सारे न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस जो भी है मार्केट में अवेलेबल, उन सबको बनाना, तभी तुम्हारा organic chemistry स्ट्रांग होगा। जो चीज़ मैं फॉलो करता था ना वो ये था कि अगर मान लो कि मैंने एक रिएक्शन उठाया कैनिज़ारो रिएक्शन, ठीक है, मैंने उसको एन सी ई आर टी से पूरा पढ़ लिया, रिवाइज वगैरह कर लिया अच्छे से, अब मुझे आता है, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे आता है। तो जो मेरा पहला स्टेप होता था वो ये होता था कि मैं उस पूरे चीज़ को जो कि मैंने पढ़ा है, पूरा रिएक्शन मैकेनिज्म, उसको अपने हाथ से अपने पेपर पे लिखूंगा। अब लाइन बाय लाइन लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं लाइन बाय लाइन पैराग्राफ लिखने के लिए बैठ जाऊँ कि हाँ यहाँ पे ये होता है, यहाँ पे ये होता है, तो फिर तो टाइम वेस्ट होगा मेरा ना। इतनी इंग्लिश तो आती है, इतना तो कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हाँ यार एग्जाम में मैं लिख लूँगा पैराग्राफ, ठीक है, अगर बोर्ड की बात मैं करूँ तो। अगर मेंस की बात करूँ तो मैं पैराग्राफ याद हो ना हो, इंग्लिश आता हो ना आता हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैं क्या करता था कि उस पूरे रिएक्शन मैकेनिज्म को ना बोल के लिखता था कि ये रहा सोडियम, ये रहा ये, ये रहा ये, ये रहा इलेक्ट्रोफाइल, ये यहाँ से यहाँ आएगा, ये इसको ये लेके जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन उसको देगा, एंड फाइनली प्रोडक्ट ये बनेगा, ये स्टेप वन हो गया, ये दूसरा स्टेप है, ये रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, यहाँ पे ऐसे होगा, यहाँ पे ऐसे होगा, एंड फाइनली ये रिजल्ट आएगा। तो जब मैं ये बोल के लिखता था ना तो मेरे माइंड में अपने आप रिविजन होता रहता था। मैं पेपर में भी बहुत ज़्यादा नहीं लिख रहा हूँ, मेरा टाइम भी सेव हो रहा है और साथ में मुझे पूरा रिएक्शन अपने आप रिवाइज हो जा रहा है। तो जब आप डिटेल में ये करते हो, खुद से बात करते हो, खुद से रिएक्शन मैकेनिज्म लिखते हो, तो आपको पूरा रिएक्शन अच्छे से आता है। जब ये स्टेप मेरा पूरा होता था तब जाता था मैं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए उसी रिएक्शन से रिलेटेड। फॉर एग्जांपल अभी जस्ट मैंने अगर अल्डोल कंडेंसेशन मास्टर करा है, खुद से लिखा है reaction mechanism and all that stuff, तो मैं उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस बनाऊंगा एंड मैं कोशिश करूंगा कि जो क्वेश्चन मैं बना रहा हूँ तो कुछ तो क्वेश्चन रट्टा मारने वाले होते हैं, वो तो मैं बनाऊंगा ही, साथ में कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी ढूंढ के निकालूंगा अच्छे बुक से जिसमें कि सिर्फ रट्टा नहीं मारना है, उसमें कुछ थोड़ा ट्रिक लगा के आपको सॉल्व करना होगा, कुछ चेंज कर दिया होगा element and all that stuff, जिससे कि प्रोडक्ट रिएक्शन में कुछ और आ रहा है। तो ये सारे क्वेश्चंस ढूंढो, टीचर से पूछो ऐसा कहाँ पे होता है, एंड तब जाके तुम्हारा जो फायदा होगा वो तुमको भी अंदाज़ा नहीं है अभी। Point number five, last point जिसमें कि तुमको मैं एक छोटा सा एडवाइस बस देने वाला हूँ, वो ये है कि तुम एक रिएक्शन बुकलेट बना लो, एक ऐसा नोटबुक जिसमें कि तुमने सारे रिएक्शन का मैकेनिज्म बहुत ही अच्छे से लिख रखा हो। अब जब मैं बहुत ही अच्छे से कह रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं कि तुमको लंबे लंबे पैराग्राफ्स लिखने हैं, तुम अपने स्टाइल में लिखो, तुम अपने स्टाइल में उसमें एरो डाल के चीज़ों को छोटे छोटे इसमें लिखो, कंसाइज करके लिखो, ताकि तुमको रिविजन के टाइम बहुत लंबा लंबा पढ़ना ना पड़े। शॉर्ट नोट्स की तरह ट्रीट करो उसको एंड लास्ट के दो तीन महीने में उसको अच्छे से गो थ्रू करो, तुम्हारा एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा organic chemistry का।
इसके अलावा एक और चीज़ कि जब तुम घर में मॉक टेस्ट देते हो, जनरली हम ना सब्जेक्ट वाइज देते हैं कि आज केमिस्ट्री का देंगे, आज मैथ्स का देंगे, आज फिजिक्स का देंगे, या फिर ओवरऑल सिलेबस का एक साथ देंगे। तुम एक और चीज़ ट्राई करके देख सकते हो कि तुम सिर्फ organic chemistry का टेस्ट दो। जब तुम तीन घंटे सिर्फ organic chemistry का टेस्ट दोगे सिलेक्टेड क्वेश्चंस का, तो तुमको डेफिनेटली अंदाज़ा लग जाएगा कि तुम्हारा organic chemistry कितना स्ट्रॉन्ग है। तो गाइज मेनली यही पांच पॉइंट्स थे जो कि मैं फॉलो करता था, जिसके कारण मुझे organic chemistry में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती थी। नाउ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये आता है कि क्योंकि ये organic chemistry chemistry का पार्ट है, तो रट्टा तो मारना होता है, लाइक आई सेड कितना भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, but there is a good segment of the entire chemistry including organic chemistry जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा याद करना होता है। तो याद कैसे कर रखना है उन सारी चीज़ों को, मैं उसको डिटेल में इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ। एक मेमोराइजेशन के ऊपर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को डेफिनेटली देखना, तुमको अच्छे से पता चलेगा कि तुम कैसे चीज़ों को याद रख सकते हो, ताकि तुम जब एक बार पढ़ो तो ज़्यादा देर तक तुम्हारे मन में वो याद रहे एंड तुम उसको भूलो नहीं एंड एग्जाम में फोड़ सको। इसके साथ साथ अगर तुमको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली वो वाली वीडियो भी देख लेना जिसमें कि मैंने ये बताया कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को कैसे मास्टर कर सकते हैं। वो वीडियो थोड़ी सी ज़्यादा लंबी है क्योंकि उसमें बहुत सारे पॉइंट्स डिस्कस कर रखे हैं जो कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए रेलेवेंट है। इसके साथ साथ मेंस का एग्जाम बहुत ज़्यादा नज़दीक है, प्लीज़ इस टाइम पे टाइम वेस्ट करने का बिल्कुल मत सोचना, क्योंकि तुमने पिछले एक साल दो साल इतनी भी मेहनत करी है ना, अगर ये लास्ट के एक दो महीने में नहीं करते हो उससे ज़्यादा मेहनत, तो तुम्हारा पूरा साल वेस्ट हो सकता है। तो प्लीज़ सीरियसली लो, जो पेरेंट्स कह रहे हैं, घर वाले क्या कह रहे हैं, रिलेटिव्स क्या कह रहे हैं, फ्रेंड्स कौन कितना ज़्यादा स्कोर कर रहा है, सब कुछ को भूल जाओ अभी। जिसको जो बोलना है बोलने दो, उनसे डील कर लेना एग्जाम के बाद। फिलहाल अपने आप पे भरोसा रखो, नो मैटर कौन क्या कहता है, इन the end of the day तुम पढ़ाई कर रहे हो एंड तुमने अगर अच्छे से सब कुछ करा तुम अच्छे से एग्जाम में फोड़ सकते हो। तो अपने आप पे भरोसा रखो, गिव अप मत करो एंड एग्जाम में बहुत अच्छे से तुम फोड़ के आना। That's all for today. Thank you so much for watching. अगर तुम्हारा iit रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर करना। I try to come up with a video very soon. अभी नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे लाऊं मुझे ज़रूर बताना। Thank you so much for watching. Make sure you subscribe to the channel so that you don't miss any of our videos.